Hello friends, welcome to my channel step by step gardening. Friends, आज का टॉपिक है वेजिटेबल। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि फरवरी मार्च में आपको कौन सी सब्जियाँ अपने kitchengarden में ग्रो करनी है समर टाइम में। तो मैं खुद भी बहुत सारी सब्जियाँ ग्रो कर रही हूँ, आगे उनकी केयर वीडियो आप लोग को देखने को मिलेगी। तो अभी आप उसकी सीडलिंग कर दीजिए, क्योंकि मैं भी खुद सारी सब्जियाँ ग्रो कर रही हूँ और उनकी सीड्स लगा के ग्रो कर चुकी हूँ और उनकी पौध भी ला के ग्रो कर चुकी हूँ। मार्केट में उनके सीड्स भी अवेलेबल होते हैं और उनकी पौध जिसे सैपलिंग बोलते हैं, छोटे छोटे पौध मिल जाते हैं, वो भी अवेलेबल है। तो आप दोनों ही चीज़ें ला के लगा सकते हैं। तो मैंने खुद भी लगाया है, तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों से भी ये चीज़ें शेयर कर दूँ। काफ़ी लंबी लिस्ट होती है समर Garden के लिए, बहुत सारा ऑप्शन होता है। कई तरह की अलग अलग सब्जियां आप अपने Garden में ऐड करके उसे ग्रो कर सकते हैं और हार्वेस्ट करके अपने किचन में यूज़ कर सकते हैं। तो जो सब्जियों का लिस्ट है फ्रेंड, मैंने उसे फोर कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है। पहली कैटेगरी में ऐसी सब्जियां हैं जो एक से डेढ़ फीट की होती हैं, तो उसमें सब्जी लगना शुरू हो जाता है। दूसरी है बेल वाली, तो तीसरी जो सब्जी की कैटेगरी है उसमें साग है जो हरी पत्ते वाली सब्जियाँ होती हैं, और चौथी है सलाद। तो पहले वाली लिस्ट की मैं बताती हूँ आपको, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ, आप किसी भी वेजिटेबल की सीड्स ला के ग्रो करते हैं या उनकी पौध ला के लगाते हैं, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अच्छा सा SoilMixture बनाना। अगर आपने अच्छा SoilMixture नहीं बनाया तो आपकी सारी मेहनत और इंतज़ार ख़राब हो जाएगा। तो इससे अच्छा है कि आप अच्छा सा SoilMixture बनाएं। जब भी, भी आप किसी सीड्स को ग्रो करने जाए या पौध लगाते हैं तो उसके लिए फोर्टी परसेंट Garden सॉइल लीजिए, फोर्टी परसेंट उसमें Compost ऐड कर लीजिए, कोई अच्छा सा Compost लीजिए, ऑर्गेनिक Compost, और उसके बाद ट्वेंटी परसेंट उसमें रिवर सैंड ऐड, ऐड कर लीजिए ताकि वो वेल ड्रेन सॉइल बन के तैयार हो। उसके बाद इस SoilMixture में आपको सब्जियां लगानी है, चाहे सीड्स के थ्रू चाहे, अ, जो सैपलिंग आती है उनके थ्रू। तो ये SoilMixture आपको बनाना है। अब मैं सब्जियों की लिस्ट आपको दिखा देती हूँ और बता भी देती हूँ कि कौन सी सब्जी आपको ग्रो करनी है। सबसे पहला है ब्रिंजल। बैगन को आप अपने kitchengarden में ग्रो कर सकते हैं, इनकी सैपलिंग भी मिलती है और अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में ग्रो करना चाहते हैं तो उनके सीड्स ला के ग्रो कर लीजिए, उनकी पौध बन के तैयार हो जाएगी। तब आप उसे अलग-अलग, अ, pot में या फिर कंटेनर में शिफ्ट करके लगा सकते हैं। तो ब्रिंजल भी फरवरी मार्च में ग्रो किया जाता है। नेक्स्ट वेजिटेबल है भिंडी। भिंडी को भी आप अपने kitchengarden में ग्रो कर सकते हैं। फरवरी मार्च में ही इसे लगाया जाता है, सीड्स के थ्रू इसे ग्रो किया जाता है और अच्छा सा Compost ऐड करके लगाएंगे तो अच्छी सी ग्रोथ होगी और उसमें ढेर सारी भिंडी आप उसे कलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट वेजिटेबल है शिमला मिर्च। शिमला मिर्च की पौध मिलती है मार्केट में, मैंने भी शिमला मिर्च ला के लगाया हुआ है फ्रेंड। तो अच्छा सा Compost ऐड करके SoilMixture में आप शिमला मिर्च लगाइए और उसमें छोटी छोटी जो प्लांट रहते हैं ना, उसी में शिमला मिर्च लगना शुरू हो जाता है। तो शिमला मिर्च भी आप अपने Garden में ऐड कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है मिर्च। मिर्च तो आपको अपने Garden में ज़रूर लगाना चाहिए, मैं खुद भी ऐड कर रही हूँ, तो मैंने सोचा आप लोगों से भी शेयर कर दूँ कि मिर्च का तो पूरे जो साल है वो किचन में यूज़ रहता है, हर एक सब्जी में ज़्यादा से ज़्यादा इसे यूज़ किया जाता है। तो मिर्च आपको अपने kitchengarden में ज़रूर ऐड करना चाहिए। उसके बाद है नेक्स्ट गोभी।
गोभी भी आजकल आप लगा सकते हैं। जब मैं सीड्स लेने गई थी तो वहाँ पर कई तरह की गोभी के पौध बिक रहे थे, चाहे कैबेज लगा लीजिए, चाहे कॉलीफ्लावर लगा लीजिए, चाहे ब्रोकली, सभी की पौध वहाँ पर अवेलेबल है। मतलब जब पौध अवेलेबल है तो उसका सीज़न है, तो आप गोभी भी अपने kitchengarden में ऐड कर सकते हैं। उसके बाद है टमाटर। टमाटर तो पूरे साल हमारे किचन में बहुत अलग अलग तरीक़ों से यूज़ किया जाता है, तो टमाटर भी हमें अपने Garden में ज़रूर ऐड करना चाहिए। फरवरी मार्च में उसकी बहुत सारी पौध मार्केट में आ चुकी है, तो मैंने भी ला के लगाया है। आप भी टमाटर को अपने Garden में ऐड कर सकते हैं। उसके बाद मैं बता रही हूँ आपको बेल वाली सब्जियाँ, जिनकी लंबी सी बेल होती है, उसे आप स्टिक की सपोर्ट से या फिर वायरिंग वगैरह करके उसे फैला सकते हैं, फिर उसमें सब्जियाँ लगनी शुरू हो जाती है। तो इस लिस्ट में पहला नाम है लोबिया। लोबिया जिसे हम लोग बोड़ो भी बोलते हैं, बरबट्टी भी बोलते हैं, अलग अलग जगह पे अलग अलग नामों से जाना जाता है। तो लोबिया भी आप अपने Garden में ग्रो कर सकते हैं। इसे सीड्स के थ्रू ग्रो किया जाता है और तेज़ी से इसकी बेल ऊपर की तरफ क्लाइंब करती है और उसमें लोबिया लगना शुरू हो जाता है। तो लोबिया लगा सकते हैं फरवरी मार्च में। उसके बाद है सेम फली। सेम की कई तरह की फलियाँ आती हैं, तो सेम फली भी आप अपने Garden में ग्रो कीजिए फरवरी मार्च में। मैं खुद भी ग्रो कर रही हूँ, उसकी सीड्स मैंने लगा दिए हैं। एक हफ्ते में ये जर्मिनेट हो जाते हैं, उसके बाद उसकी ग्रोथ होती रहती है। टाइम टाइम से उसमें Compost, Waterning और Sunlight का ध्यान रखेंगे तो बहुत अच्छी ग्रोथ करेगा और आपके Garden में वो अच्छा सा फल देगा। तो सेम फली आप लगा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है बीन्स। बीन्स भी आप सीड से ग्रो कर सकते हैं। बीन्स में छोटी छोटी पौध रहती है, एक फीट से भी छोटी या फिर एक फीट की पौध होती है और उसी में बीन्स लगने शुरू हो जाते हैं। अच्छे से अगर आप लगाते हैं अच्छा Compost और अच्छा SoilMixture बना के, तो एक ही पौध में ढेर सारी फलियाँ लग जाती हैं। बीन्स को भी आप अपने Garden में ऐड कर सकते हैं सीड्स के थ्रू। उसके बाद है करेला। करेला भले कड़वा होता है लेकिन हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। करेला खाना बहुत ही ज़रूरी है, तो इसलिए करेले का सीड्स आप ला के लगाइए। मैंने भी करेला अपने Garden में ग्रो होने के लिए लगा दिया है, अब उसके सीड्स ग्रो होने वाले हैं। करेले को सीड्स के थ्रू ग्रो किया जाता है और लंबी सी बेल होती है, उसमें करेला लगना शुरू हो जाता है। तो करेला भी फरवरी मार्च में आप लगा सकते हैं। उसके बाद है तुरई। तुरई भी आप अपने kitchengarden में ग्रो कर सकते हैं। अगर ग्राउंड पे ग्रो करते हैं तो अच्छी बात है, अदरवाइज़ ग्रो बैग में लगाते हैं तो 12 से 18 इंच का ग्रो बैग लीजिए या pot या फिर डीआईवाई कंटेनर, और उसमें तुरई लगाएंगे तो लंबी सी बेल जाएगी और उसमें तुरई फलना शुरू हो जाएगा। दो तरह के तुरई की सीड्स मार्केट में अवेलेबल होती है, एक तो लाइन वाली होती है और दूसरी चिकनी सी तोरई होती है। तो दो तीन तरह की तोरई अवेलेबल होती है। मैंने भी लगाया हुआ है, तो समर में जब उसकी अच्छी सी पैदावार शुरू हो जाएगी, फलना शुरू हो जाएगा, तो उसकी वीडियो आप लोगों से शेयर करूँगी। उसके बाद नेक्स्ट है लौकी। लौकी को भी आप अपने kitchengarden में ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड, लौकी भी बहुत अच्छी क्वांटिटी में फल देता है अगर आपने सही तरीके से लगाया है तो। फरवरी मार्च में ही इसे लगाया जाता है और पूरे समर ये लौकी लगता रहता है इस प्लांट में। उसके बाद एक कद्दू।
काफ़ी लोग को कद्दू खाना पसंद होता है तो कद्दू भी आप अपने Garden में ग्रो कर सकते हैं। इसके भी सीड्स ही लगते हैं और इसकी भी बेल होती है। तो ये सारे बेल वाले प्लांट मैंने बता दिए। उसके बाद नेक्स्ट है साग। साग की कैटेगरी में हमने पत्ते वाली सब्जियाँ रखी हैं, जैसे पालक। पालक को भी आप अपने kitchengarden में ग्रो कर सकते हैं। मैंने भी इसके सीड्स लगाए थे, बहुत तेज़ी से जर्मिनेट हो रहे हैं। तो तीसरे चौथे दिन ही इसमें जर्मिनेशन शुरू हो जाती है और बहुत जल्दी इसकी पौध तैयार हो जाएगी। तो आप इसे कई बार कट करके अपने किचन में यूज़ कर सकते हैं। पालक को दो से तीन बार कट किया जाता है, बार बार उसमें दोबारा से ग्रोथ हो जाती है। थोड़ा सा Compost ऐड करना होता है हर बार की कटिंग के बाद। तो पालक भी आप सीड्स के थ्रू अपने Garden में ग्रो कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है मेथी। मेथी के भी पत्ते ही यूज़ होते हैं, उसके पराठे भी बनते हैं, उसकी सब्ज़ी भी बनती है और वो हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। तो पालक और मेथी भी आप अपने kitchengarden में फरवरी मार्च में ग्रो कर सकते हैं। मैं भी कर रही हूँ फ्रेंड। उसके बाद है धनिया। धनिया का तो बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, सब्जियों में भी डाला जाता है, उसकी चटनी भी बनाई जाती है और साथ में कुछ लोग इसका सैलेड भी खाना पसंद करते हैं, यानी कि इसके ग्रीन पत्तों को खाना पसंद करते हैं। तो धनिया भी ग्रो कर सकते हैं, मैं भी ग्रो कर रही हूँ, तो आप फरवरी मार्च में इसे ग्रो कर लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट है पुदीना। पुदीना भी पत्तेदार सब्जियों में ही आता है, पुदीने की भी चटनी बनाई जाती है और कई तरीके से यूज़ किया जाता है। तो पुदीना भी आप अपने kitchengarden में ग्रो कीजिए, एक pot में भी लगा देते हैं तो बहुत तेज़ी से फैल जाता है, ये फैलने वाला प्लांट होता है। तो पुदीना भी लगा सकते हैं आप फरवरी मार्च के महीने में। पूरे समर ये बहुत अच्छी ग्रोथ करेगा और आप अच्छी क्वांटिटी में उसे हार्वेस्ट करके अपने किचन में यूज़ कर पाएंगे। तो ये हो गई साग, जिसकी हम पत्तेदार सब्जियां हम लोग यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है सलाद। सलाद हमें खाने में ज़रूर यूज़ करना चाहिए। खाना तो हम तीनों टाइम खाते हैं फ्रेंड, लेकिन सलाद खाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम सलाद अपने खाने में ऐड करते हैं तो उससे हमारा सेहत बहुत अच्छा रहेगा, आप हमेशा फिट रहेंगे। तो सलाद की लिस्ट में पहला नाम है खीरा, जिसे हम कुकम्बर भी बोलते हैं। खीरे को सीड से ग्रो किया जाता है, इसकी भी बेल होती है और इसे क्लाइंब किया जाता है, तो बहुत अच्छी क्वांटिटी में इसमें खीरे लगने लगते हैं। तो आप इसके मार्केट से सीड्स ला के ग्रो कर सकते हैं। मैंने भी सीड्स इसके लगाए हैं, जर्मिनेट होने वाला है। तो पूरे समर ये खीरे लगते रहते हैं और आप इसे अपने किचन में, अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है ककड़ी। ककड़ी भी सलाद में यूज़ किया जाता है, वो भी हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद होता है। तो ककड़ी भी आप अपने kitchengarden में ग्रो कर सकते हैं, चाहे pot में चाहे तो ग्राउंड में। उसके बाद नेक्स्ट है मूली। मूली भी सलाद का ही काम करता है, उसके साथ इसके पराठे भी बहुत टेस्टी बनते हैं। तो मूली भी आप सलाद में खा सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं। इसके भी सीड्स ही लगाए जाते हैं फ्रेंड। मैंने भी मूली ग्रो किया है, तीसरे दिन ही उसमें स्प्राउट बन के ग्रो होने लगा है। तो बहुत तेज़ी से ये तैयार होता है, एक से डेढ़ महीने में ये तैयार हो जाएगा और आप इसे फ्रेश मूली अपने kitchengarden से लेके और अपने किचन में यूज़ कर सकते हैं, खा सकते हैं। तो मूली आप ग्रो कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है गाजर। गाजर को भी आप अपने kitchengarden में ग्रो कीजिए। फरवरी मार्च में ही इसकी सीडलिंग होती है और फिर समर में ये प्रिपेयर हो जाता है आपके किचन में यूज़ होने के लिए। तो गाजर भी आप ग्रो कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है सलजम। सलजम को टर्निप बोलते हैं फ्रेंड। सलजम भी फ़ोटो देख सकते हैं, स्क्रीन पे आ रही है, इस तरह के सलजम होते हैं। इसे भी आप अपने kitchengarden में ग्रो कर सकते हैं और इसकी सब्जी भी बनाई जाती है और एज अ सलाद भी खाया जाता है। तो सलजम भी ग्रो कर सकते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट है बीट रूट यानी कि चुकंदर। चुकंदर को भी बहुत इजीली ग्रो किया जाता है, जैसे गाजर ग्रो करते हैं वैसे ही इनके भी सीड्स लगते हैं या फिर पौध भी मिल जाती है तो आप उसे ला के मार्केट से और ग्रो कर सकते हैं। चुकंदर भी सलाद होता है और आप इसे अपने kitchengarden में ऐड कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट है लेट्यूस। ये एक पत्ता होता है, एक शो प्लांट भी लोग एज अ शो प्लांट भी लगाते हैं अपने Garden में, बहुत अच्छी सी ग्रीनरी देता है। स्क्रीन पे आप लोग पिक देख सकते हैं और इसके पत्तों को खाया जाता है, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है ये हमारे सेहत के लिए। तो आप इसे भी अपने Garden में ग्रो कर लीजिए, देखने में भी खूबसूरत लगेगा और इसे आप खाएंगे तो आपकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी। तो लेट्यूस को भी आप अपने Garden में ग्रो कर सकते हैं। तो ये पूरी लिस्ट थी सब्जियों की, अलग-अलग कैटेगरी में मैंने डिवाइड करके आप लोग को बता दिया। इसमें से जो चाहे सब्जी आप सीड से ग्रो कर सकते हैं, जिनकी पौध मिलती है उसे पौध से ग्रो कर लीजिए। अच्छा सा SoilMixture बनाइए, Compost ऐड करना बहुत ज़रूरी है SoilMixture में। तो इस तरह से आप इन सब्जियों को समर में ग्रो कीजिए और पूरे समर इसे हार्वेस्ट करके अपने किचन में यूज़ कीजिए। मुझे यकीन है आप लोग को ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों से शेयर कर दीजिए और channel को SCBSCRIBE करके मुझसे जुड़ जाइए, क्योंकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा informative video channel पे अपलोड करती रहती हूँ, जिसे देखकर आप घर बैठे अपने Garden में Gardening करते रहेंगे। जल्दी किसी नए टॉपिक पे आप लोगों से मुलाकात करूँगी। तब तक अपना और अपने Garden का ख्याल रखिए। Bye friends, happy gardening.